नमस्कार, आ गए तो चलिए शुरू करते हैं internationaltrade law का topic which is GATT, general agreements on tariffs and trade. इस टॉपिक में आज हम कवर करेंगे कि GATT की हिस्ट्री क्या है, कहां से आया, क्या स्कोप है GATT का, ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या हैं, कोर प्रिंसिपल्स क्या-क्या हैं और वो कौन से 8 राउंड ऑफ नेगोशिएशंस हुए थे जिनकी वजह से GATT की इतनी इंपॉर्टेंस बनी। अगर क्वेश्चंस की बात करें तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं जहां प्रिंसिपल्स और ऑब्जेक्टिव्स पूछे जाते हैं, डेवलपमेंट पूछी जाती है और राउंड्स ऑफ नेगोशिएशंस पूछे जाते हैं GATT के, और सबसे इंपॉर्टेंट URUGUAY ROUND के बारे में पूछा जाता है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले हिस्ट्री की बात करते हैं तो कहानी याद रखिए कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद डेवलप्ड कंट्रीज ने एक दूसरे के साथ नेगोशिएशंस शुरू की। इस नेगोशिएशंस की शुरुआत कहां से हुई? क्योंकि हर देश चाहता था कि उसकी इकोनॉमी डेवलप करे, लेकिन क्योंकि दूसरे कंट्रीज से आने वाले सामान पे देश हैवी ड्यूटीज लगाते थे और अपने देश से बाहर जाने वाले एक्सपोर्ट पे टैक्स रिलैक्सेशन देते थे, इसीलिए ट्रेड बहुत डिफिकल्ट हो रहा था एक दूसरे के साथ करना देशों को। इसी वजह से यूनाइटेड स्टेट्स ने एक इनिशिएटिव लिया। यूएस के जो प्रेसिडेंट थे फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट और ब्रिटिश के जो पीएम थे विंस्टन चर्चिल, उन्होंने अगस्त 1941 में एक कॉन्फ्रेंस के लिए न्योता भेजा। 44 देशों ने ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस, एक हैम्पशायर इंग्लैंड में एक जगह है, इस कॉन्फ्रेंस को ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस कहा गया, इसकी शुरुआत हुई और इसी कॉन्फ्रेंस की वजह से इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और आईबीआरडी बना, जिसको आज हम वर्ल्ड बैंक के तौर पे जानते हैं। अब 4 साल तक नेगोशिएशंस चलते रहे और इन्हीं नेगोशिएशंस की वजह से एक internationaltrade की शुरुआत हुई। 23 कंट्रीज मिली जिनेवा में अप्रैल से अक्टूबर 1947 के बीच और उन्होंने पहली फर्स्ट राउंड की नेगोशिएशंस कंप्लीट की, जिसके अंदर टैक्सेस के अंदर रिडक्शन किया गया, टैरिफ्स में छूट दी गई। इसी पार्टिसिपेंट्स को जो जिनेवा में मिले और जो एग्रीमेंट साइन हुआ, उस एग्रीमेंट को कहा जाता है general agreements on tariffs and trade यानी GATT. और इसकी वजह से जो ऑर्गेनाइजेशन बनी, इस ऑर्गेनाइजेशन को कहा जाता है ito यानी internationaltrade organisation. GATT कब शुरुआत हुई? 1948 में, 1 जनवरी 1948 को इसकी शुरुआत हुई। नवंबर 1947 में यूएन के अंदर, यूनाइटेड नेशंस के अंदर एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी ट्रेड और एम्प्लॉयमेंट के ऊपर। 4 महीने तक नेगोशिएशंस के बाद 53 देशों ने एक चार्टर को साइन किया मार्च 1948 में। इसे हवाना कॉन्फ्रेंस और हवाना चार्टर भी कहा जाता है। लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में जो चार्टर साइन हुआ उस पर हर देश की अपनी एक अलग-अलग राय थी। इसी वजह से देशों ने लगभग 800 अमेंडमेंट्स को प्रपोज किया कि इसके अंदर इतने चेंजेस होने चाहिए चार्टर के अंदर। दूसरी तरफ ITO internationaltrade organisation और GATT जो थे वो आईबीआरडी और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ मिलके मल्टीनेशनल डेवलपमेंट में लगे हुए थे। अब जब हवाना चार्टर हुआ तो यूएस ने उस चार्टर को साइन तो कर लिया, लेकिन क्योंकि यूएस को अपने देश में उस चार्टर को लागू करना था और यूएस उस टाइम पे सबसे बड़ी पावर थी, और क्योंकि उसने अपने देश में उस चार्टर को कभी रेटिफाई नहीं किया यानी लागू नहीं किया, इसी वजह से आईटीओ कभी एग्जिस्टेंस में आया ही नहीं। यानी आईटीओ जो internationaltrade organisation जिसका जन्म GATT के एग्रीमेंट के साइन होने के टाइम पे हुआ था, वो कभी फॉर्मली एग्जिस्टेंस में आया ही नहीं। आईटीओ ने बहुत सारे इश्यूज को टैकल करने की कोशिश की और वो अपने ही बोझ तले दब के मर गया। वहीं GENERAL AGREEMENT जो TARIFFS और TRADE पे हुआ था वो 1947 यानी 91 जनवरी 1948 को जब ये लागू हुआ था, तब से लेके जनवरी 1995 तक लगभग 50 साल तक लागू रहा। इसके अंदर बहुत सारे नेगोशिएशंस होते रहे। इनिशियली इस डील को 23 कंट्रीज ने साइन किया था, लेकिन बाद में नेगोशिएशंस होते रहे, बहुत सारी कंट्रीज इस एग्रीमेंट को साइन करती रही। आइए अब बात करते हैं कि GATT का स्कोप क्या है। सबसे पहली बात तो ये एक मल्टीलेटरल एग्रीमेंट है, यानी बहुत सारे देशों ने एक एग्रीमेंट साइन किया हुआ है कि internationaltrade को कैसे रेगुलेट किया जाएगा। इसका प्रियम्बल भी ये कहता है कि इसका मेन मकसद क्या है, TARIFFS को घटाना, ट्रेड बैरियर्स को हटाना और डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच में म्यूचुअल एडवांटेज बेसिस पे TRADE को बढ़ावा देना। सबसे मेन और इंपॉर्टेंट चीज, GATT जो है वो सिर्फ गुड्स में डील करता है और सर्विसेज में डील नहीं करता था। यानी GATT के अंदर सिर्फ सामान के व्यापार को लेके बात थी, सर्विसेज के व्यापार को लेके कोई भी बात नहीं थी। आइए अब बात करते हैं कि GATT के ऑब्जेक्टिव्स क्या थे। सबसे पहला और मेन ऑब्जेक्टिव कि जो गरीब कंट्रीज थी वहां पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाया जाए।
अच्छा।
जो गरीब कंट्रीज थी उनकी एक्सपोर्ट अर्निंग्स को बढ़ाया जाए और जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज थी उनको प्रमोट किया जाए। ऐसी कंडीशंस बनाई जाएं कि पूरी वर्ल्ड मार्केट में प्राइमरी प्रोडक्ट्स को बेचा जा सके। इंटरनेशनल लेंडिंग एजेंसीज जिनसे गरीब कंट्रीज को, डेवलपिंग कंट्रीज को लोन मिल सकता था, उसको बढ़ावा दिया जाए। एक ऐसा नेटवर्क तैयार किया जाए जिसकी वजह से इंटरनेशनल लेवल पे TRADE को बढ़ावा मिले और जो डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच में गैप बन गया था उसको भरा जा सके। कोई भी ऐसी कमिटमेंट ना हो जिसको लेस डेवलपिंग कंट्रीज फुलफिल ना कर पाए और जिसकी वजह से उनका शोषण हो। ऐसी इंटर गवर्नमेंटल बॉडीज जैसे कि यूनाइटेड नेशंस और इनके साथ मिलकर TRADE को बढ़ावा दिया जाए।
अरे कहना क्या चाहते हो?
जितनी भी पार्टीज जो GATT की मेंबर हैं वो अपने इंडिविजुअल और जॉइंट एफर्ट करें ताकि internationaltrade को बढ़ावा मिल सके।
आइए अब बात करते हैं कोर प्रिंसिपल्स ऑफ GATT की, यानी GATT किन सिद्धांतों पे बना था। तो सबसे पहला सिद्धांत तो ये था general most favoured nation treatment, जो आर्टिकल वन के अंदर है, यानी कोई भी देश किसी भी अन्य देश को कोई भी प्रिविलेज या इम्यूनिटी नहीं देगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर भारत ने ये एग्रीमेंट साइन किया है तो भारत अगर पाकिस्तान से या बांग्लादेश से या चाइना से आने वाले सामान पर पचास परसेंट की ड्यूटी लगाता है तो उसे रशिया से आने वाले सामान पर भी पचास परसेंट की ड्यूटी लगानी पड़ेगी। या इंडिया अगर किसी प्रोडक्ट को ड्यूटी फ्री करता है तो वो दूसरे देश से आने वाले सेम प्रोडक्ट को भी ड्यूटी फ्री करेगा। इसमें एक्सेप्शंस क्या थी, जैसे ईयू, यूरोपियन यूनियन के अंदर जो ट्रेड होते थे, जो फ्री ट्रेड एरियाज थे, और यूएस कनाडा का जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट था वो इसकी एक्सेप्शंस थी। दूसरा, national treatment on taxation and regulations. यदि कोई डोमेस्टिक गुड बन रहा है आपके देश में और आप उस, उसी चीज को दूसरे देश से भी इंपोर्ट कर रहे हो तो आप दूसरे देश से इंपोर्ट कर रही सेम चीज पर कोई भी एक्सेप्शनल टैक्स नहीं लगाओगे। तीसरा सबसे मेन, डिस्प्यूट सेटलमेंट। कोई भी पार्टी जिसने GATT के एग्रीमेंट को साइन कर रखा है वो अगर कोई वॉयलेशन करता है या कोई ऐसा एक्शन करता है जिससे उसे ट्रेड पे इंपैक्ट हो रहा है तो वो उस वॉयलेशन के खिलाफ GATT के अंदर चैलेंज कर सकता है दूसरी पार्टी को। आइए अब बात करते हैं राउंड्स ऑफ नेगोशिएशंस की। GATT धीरे-धीरे कैसे प्रमोट हुआ। 1948 में GATT बनने के बाद टोटल आठ राउंड हुए। पहला राउंड कब हुआ था? 1947 में। इसके बाद 1 जनवरी 1948 को GATT बन गया था। पहले राउंड के अंदर 23 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था और इस प्रॉमिस के साथ कि हम दोबारा बैठेंगे और नेगोशिएट करेंगे।
दूसरा राउंड हुआ 1949 में, ये फ्रांस के अंदर हुआ। इसका मेन मकसद था टैरिफ रिडक्शंस का और इसके अंदर 10 नई GATT की पार्टी शामिल हुई। अगला राउंड हुआ 1951 में, 8700 टैरिफ्स को रिड्यूस किया गया और GATT को एक गवर्निंग बॉडी मान लिया गया। अगला राउंड हुआ 1956 में, टोटल 26 कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया और भी बहुत सारे नेगोशिएशंस हुए और टैरिफ रिडक्शंस हुए। फिर राउंड हुआ 1960-61 में, ये जिनेवा में हुआ। यूएस के under secretary of state Douglas Dillow ने इस राउंड को प्रपोज किया था। इसके अंदर टोटल 26 कंट्रीज ने पार्ट किया। छठा राउंड हुआ कैनेडी में, इसके, इसको नाम दिया गया था US president John F Kennedy के नाम पे। टोटल 62 कंट्रीज ने अटेंड किया। प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट नेगोशिएशंस हुआ था टैरिफ के ऊपर और यूरोप इस राउंड के बाद एक बहुत बड़ी मार्केट के रूप में उभर के आया। फिर राउंड हुआ टोक्यो में 1973 से 79 तक 102 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया। इसमें और भी एग्रीमेंट किए गए जिससे टेक्निकल बैरियर्स को हटाया जा सके, लाइसेंसिंग इंपोर्ट के प्रोसीजर्स को सिंप्लीफाई किया जा सके, कस्टम्स की वैल्यूएशन बनाई जा सके, सिविल एयरक्राफ्ट बनाए जो सामान को एक दूसरे से इधर ले जाएं, एंटी डंपिंग कोड को रिवाइज किया जा सके।
मजा आया।
और सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट राउंड हुआ URUGUAY Round, जिसको 1986 से 94 तक ये राउंड हुआ। GATT का सबसे मोस्ट एम्बिशियस राउंड था। इसके अंदर services, capital, intellectual properties, textiles, agriculture, इन सब्जेक्ट को डिस्कस किया गया।
तो दोस्तों ये था GATT. इसी उम्मीद के साथ कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। Thank you so much for watching this video. अगर कोई सजेशंस और क्वेरी हो तो कमेंट कर दीजिए। वीडियो नॉलेजेबल लगा तो लाइक के बटन को दबा दीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। स्वस्थ रहिए, सशक्त बनिए। जय हिंद, जय भारत।